आज के gaming news के एपिसोड में आपको GTA 6, Valorant Mobile, Free Fire का comeback, Little Nightmares 3, Delta Force, Assassin's Creed Mobile, Modern Warfare 3 and और भी बहुत सारी gaming से रिलेटेड इंटरेस्टिंग न्यूज जानने को मिलेगी। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखना वरना बहुत कुछ मिस कर जाओगे। आगे बढ़ने से पहले अगर मैं आपसे कहूँ कि बस इंटरनेट चलाने से ही आप पैसे कमा सकते हो तो कैसा लगेगा?
नहीं, मैं नहीं मानता।
जी हाँ, ये पॉसिबल है एक ऐप से जिसका नाम है Honeygain. अब I know I know एक और Honeygain का ऐड, बट इसकी बात तो करनी बनती है ना, क्योंकि ये खाली बैठने के पैसे देता है आपको। नहीं नहीं, उस पैसे से आप घर गाड़ी नहीं ले पाओगे, बट कोई गेम स्किन या नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन तो जरूर खरीद सकते हो। अब आपके मन में आएगा कि भाई मुफ्त के पैसे क्यों मिलेंगे? सो देखो, ये आपके इंटरनेट कनेक्शन को शेयर करता है एंड इससे पहले कि आप डर के स्किप कर दो, ये हंड्रेड परसेंट सेफ है। आपका इंटरनेट अच्छे कामों के लिए यूज होता है, लाइक एप्स एंड वेबसाइट इसका यूज करते हैं प्रोडक्ट्स के लेटेस्ट प्राइसेस चेक करने के लिए अलग अलग ई कॉमर्स स्टोर से, एंड then customers को बेस्ट डील प्रोवाइड करते हैं, या किसी वेबसाइट का एसईओ एंड परफॉर्मेंस मेजर करने के लिए भी यूज होता है। सिंपल वर्ड्स में समझाऊं तो ये उबर की तरह हो गया, जैसे वो कार्स को रेंट करके पैसा कमाता है, आप अपना इंटरनेट कनेक्शन रेंट पे दे के पैसा कमाओगे, बस आप चला के छोड़ देनी है बैकग्राउंड में। बाकी यहाँ ऑफर भी चल रहा है जिसमें आपको फाइव डॉलर मिल जाएंगे साइन अप करते ही, अगर आप मेरे लिंक से ऐप डाउनलोड करते हो तो, एंड साथ में अगर अपने फ्रेंड्स को रेफर करते हो तो और भी ज्यादा अर्न कर पाओगे। सो डिस्क्रिप्शन में जाओ, मेरा प्रोमो कोड लेजी यूज करो एंड अभी ऐप डाउनलोड करो। असैसिन्स क्रीड का एक नया mobile game Assassin's Creed Jade का नया ट्रेलर आ गया है एंड इसका नाम भी अब असैसिन्स क्रीड जेड कंफर्म कर दिया गया है। कोड नेम वगैरह लगाने की जरूरत नहीं है। गेम सेट है चाइना में, जहां आप एक कस्टमाइजेबल असैसिन को कंट्रोल करोगे। ट्रेलर बहुत ज्यादा सुंदर लग रहा है एंड उसमें stealth, parkour and all out combat सब दिखाया गया है। ये एक open world story based game होने वाला है एंड हाँ, बिल्कुल फ्री होगा। इसका फर्स्ट क्लोज बीटा टेस्ट में मैंने गेम खेला था एंड मेरे को बहुत ज्यादा पसंद आया। मेरे अकॉर्डिंग ये one of the most realistic game है जो मोबाइल पे आएगा एंड इसके ग्राफिक्स किसी पी एस थ्री गेम से कम नहीं लग रहे हैं। बाकी डिटेल में समझने के लिए गेम्स गॉसिप इंडिया की ओवरव्यू वीडियो जरूर देखना एंड हाँ, इसका सेकंड क्लोज बीटा टेस्ट भी होने वाला है, तो उसके लिए भी आप प्री रजिस्टर कर सकते हो वेबसाइट पे। बात करते हैं उन गेम्स की जिन्हें आप क्लेम कर सकते हो, तो इस वीक मिल रहा है home world deserts of Kharak and next week मिलेगा cave story plus. So China में जो Valorant Mobile का क्लोज बीटा टेस्ट हुआ उसका गेम प्ले सामने आया है एंड ये बहुत ही ज्यादा बढ़िया लग रहा है। सबसे पहले तो एक ओपनिंग सिनेमैटिक आता है एंड then tutorial mode, बिल्कुल वैसे जैसे पीसी वर्जन में आता था। उसके बाद एक मैच का गेम प्ले भी दिखाया जाता है एंड एबिलिटीज भी समझाई जाती है। वैसे तो सब कुछ चाइनीज में लिखा है बट स्टिल ओवरऑल देखने में बहुत ज्यादा बढ़िया लग रहा है, काफी ज्यादा क्लोज लग रहा है to the original PC version. बाकी ऑप्शन होगा to choose from two finger और three finger. So Chinese version ऐसा दिख रहा है तो ग्लोबल वर्जन भी काफी बढ़िया ही दिखने वाला है। बस उसको आने में काफी टाइम लग सकता है अभी, क्योंकि राइट उसे तब तक रिलीज नहीं करेगा जब तक वो गेम बहुत ही अच्छा ना दिखे। Now recently Xbox के बॉस फिल स्पेंसर ने कहा है कि मोबाइल की प्रेजेंस बहुत इंपॉर्टेंट है एक्सबॉक्स के लिए, क्योंकि मोबाइल वर्ल्ड का लार्जेस्ट gaming प्लेटफॉर्म बन गया है एंड मोबाइल के बिना एक्सबॉक्स ग्रो नहीं कर पाएगा। जितने लोग मोबाइल पे गेम्स खेल रहे हैं उतना पीसी या कंसोल पे नहीं खेल रहे हैं, इसलिए उन्होंने एक्टिविजन को खरीदने की डील भी रखी है, because Activision Blizzard king के पास काफी बड़ा मोबाइल गेम्स का पोर्टफोलियो है, like Candy Crush, COD mobile, Diablo Immortal. बाकी उन्होंने ये भी कहा कि माइक्रोसॉफ्ट अपना मोबाइल स्टोर भी बना रहा है जो गेम्स एंड एप्स के लिए होगा। सो उनके बड़े प्लान्स है related to mobile gaming and let's see कि क्या नया देखने को मिलता है हमें उनकी तरफ से। तो भाई ऐसा लग रहा है कि Free Fire वापस आ रहा है इंडिया में एंड ये न्यूज आ रही है from popular games market analyst Rishi Alwani, जिन्होंने TWITTER यानी कि एक्स पे बताया कि एक पीआर एजेंसी ने गेम के रिटर्न की हिंट दी है। उस पीआर एजेंसी का नाम तो नहीं रिवील किया गया, बट एक ईमेल का स्क्रीनशॉट दिख रहा था जिसके अकॉर्डिंग उस पीआर एजेंसी का लेटेस्ट क्लाइंट और कोई नहीं बल्कि गरेना Free Fire है। मतलब वो गरेना Free Fire की पब्लिसिटी हैंडल करने वाले हैं। खैर बाद में कंपनी ने इन ट्वीट्स को हटवा दिया, जिसका मतलब समझ जाओ भाई कि गेम वापस आ रहा है फाइनली। बस अब देखना यह है कि वो कब होगा एंड कैसे ऑपरेट करने वाला है, because हमें पता ही है कि बीजीएमआई अभी भी थ्री मंथ्स के ट्रायल पीरियड पे है। तो क्या सेम चीज Free Fire के साथ ही होगी वो अभी पता चलेगा। वेल, मोबाइल के लिए एक नया शूटर गेम आ रहा है एंड इवन मोबाइल क्या ये गेम पीसी एंड कंसोल्स के लिए भी आ रहा है। इसका नाम है डेल्टा फोर्स। एंड जो भी लोग काफी पहले से गेम्स खेलते आ रहे हैं उन्हें डेल्टा फोर्स सीरीज का तो पता ही होगा। काफी पॉपुलर शूटर गेम्स हुआ करते थे नाइनटीन नाइनटीज में और टू थाउजेंड्स में। बस इसका लास्ट गेम 2009 में आया था, जिसके बाद कुछ भी नया नहीं आया। बट अब टेंसेंट की टीमी स्टूडियो ग्रुप ने इस सीरीज को खरीद लिया है एंड उन पे ही सारे राइट्स हैं इसको पब्लिश एंड रिवाइव करने के, एंड इसलिए उन्होंने नया गेम अनाउंस कर दिया है डेल्टा फोर्स। एंड चिंता ना करो, इंडिया में भी आ ही जाएगा क्योंकि टीमी स्टूडियोज की COD मोबाइल और पोकेमॉन यूनाइट भी चलते हैं यहाँ पे। तो इस गेम में एक सिंगल प्लेयर कैंपेन मोड होगा based on the movie Black Hawk Down, and साथ ही एक लार्ज स्केल पीवीपी मोड होगा जहां 32 प्लेयर्स एक दूसरे के अगेंस्ट खेल पाएंगे। लार्ज स्केल कॉम्बैट का मतलब हो गया कि लड़ाई हर जगह हो रही होगी, जमीन, पानी और आसमान में। आप व्हीकल्स भी चला पाओगे like helicopters, attack boats, jeeps, fighter jets, drones etcetera. बाकी ट्रेलर में कुछ इंटरेस्टिंग गैजेट्स भी दिख रहे हैं लाइक रिकॉन एरो, उड़ने वाले स्मोक ग्रेनेड्स। सो यार मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इन गेम्स को दोबारा खेलने के लिए। बस देखते हैं कि ये बैटलफील्ड एंड सीओडी के सामने कैसे टिक पाता है। वेल, किसी ने सोचा भी नहीं होगा बट हमें फाइनली Little Nightmares 3 की अनाउंसमेंट मिल गई है। उसका ट्रेलर दिखाया गया जिसमें दो नए करेक्टर्स हैं, लो एंड एलोन। अगर आप अकेले खेलना चाहते हो तो दूसरा करेक्टर एआई से कंट्रोल हो जाएगा, अदरवाइज आप अपने फ्रेंड के साथ कोऑप में भी खेल सकते हो। गेम 2024 में रिलीज होगा for PC, PS5, PS4, Xbox and Switch. तो लोग काफी ज्यादा एक्साइटेड है इसके लिए because इसके पिछले दोनों गेम्स बहुत ही बढ़िया थे। अब बताओ एक्साइटेड हो या नहीं। उसके अलावा ये अनाउंसमेंट हमें गेम्सकॉम 2023 इवेंट में मिली है जो कि one of the biggest gaming event है। उसमें जो भी बड़ी अनाउंसमेंट्स आई हैं उससे रिलेटेड हमने वीडियो गेम्स को इंडिया पे डाल दी है एंड और भी डालने वाले हैं, तो वहां पे जरूर देख लेना उनको। वेल लास्ट ईयर जो रॉकस्टार गेम्स पे हैकिंग अटैक हुआ था जिसके बाद GTA 6 की अंडर डेवलपमेंट फुटेज लीक करी गई थी, तो उनके हैकर्स की ऐसी डिटेल्स मिली है जो होश उड़ाने वाली है। मतलब ये तो आपको पता ही है कि इसके पीछे 18 साल का एरियन एंड एक 17 साल का लड़का था जो कि लैप्सस हैकिंग ग्रुप का पार्ट थे। तो इन दोनों ने पहले एनवीडिया और उबर पे अटैक किया, जिसके बाद एरियन पकड़ लिया गया क्योंकि उसकी आइडेंटिटी कुछ राइवल हैकर्स ने रिवील कर दी थी। तो जब पुलिस ने उसको एक होटल रूम में रख रखा था ऑन बेल, वहीं से उसने रॉकस्टार गेम्स पे अटैक कर दिया। और पता है हैक करने के लिए उसके पास वहां पे क्या था? एक स्मार्टफोन, एक माउस, एक कीबोर्ड और एक अमेज़न फायर टीवी स्टिक। बस, मतलब सिर्फ फायर टीवी स्टिक से उसने रॉकस्टार जैसी बड़ी कंपनी को हैक कर लिया, वो भी तब जब पुलिस उस पर ऑलरेडी इन्वेस्टिगेट कर रही है, जब वो बेल पे निकला हुआ है बाहर। उसने पहले स्लैक सर्वर हैक किए जहां वो मैसेज करता है कि मैं कोई एम्प्लॉय नहीं बल्कि अटैक करूं, जिसके बाद उसने हंड्रेड के करीब वीडियोस चुरा ली, सोर्स कोड भी चुरा लिया एंड then Rockstar ने भी कंफर्म किया कि उन पे अटैक हुआ है। खैर पुलिस ने उसे वहां पे पकड़ लिया एंड अब इन दोनों को गिल्टी ठहराया गया है एंड ट्वेल्व चार्जेस प्लेस करे गए इन पे।
नाउ एक बड़ी गुड न्यूज ये है कि साइबरपंक 2.0 आ रहा है। ये एक नया अपडेट होगा फॉर द गेम जो सब कुछ बदल के रख देगा। एंड सबसे बढ़िया बात कि ये फ्री में PC, PS5 and Xbox Series XS के लिए आ रहा है। फैंटम लिबर्टी एक्सपेंशन के साथ ही ये सितंबर 26 को रिलीज हो रहा है। एंड जिनको डीएलसी नहीं खरीदनी बट बेस गेम ओन करते हैं उन्हें भी ये अपडेट मिल जाएगा। ट्रेलर में नए फीचर्स दिखाए गए हैं जो इसमें आ सकते हैं। इसमें आता है एक नया डेंजरस एरिया, ढेर सारी नई स्टोरी क्वेस्ट, व्हीकल कॉम्बैट और माउंटेड वेपनरी और बेहतरीन इवेंट्स। देन कॉम्बैट एआई को इंप्रूव किया गया है, पुलिस सिस्टम को रीडिजाइन किया गया है, साइबर वेयर और पर्क्स भी रीडिजाइंड है, इवन नया रेलिक स्किल ट्री और एबिलिटीज भी आ रहे हैं, हंड्रेड प्लस नए आइटम्स लाइक वेपन, साइबरवेयर और क्लोथ्स भी है। तो मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ इसके लिए। शायद इस बार साइबरपंक कंप्लीट ही कर दूंगा इस नए अपडेट के साथ। वैसे जो कमबैक इस गेम ने किया है ना वो सही में फिनोमिनल है। फिर फारलाइट 84 की बात करते हैं, जो आपको पता ही होगा बैटल रॉयल गेम है। रिसेंटली फिलीपींस की समिट में काफी नए अपडेट्स मिले हैं रिगार्डिंग इट. सो इसमें एक नया मैप आएगा by the end of this year. Then एक फिलिपिनो हीरो भी आएंगे इन अक्टूबर, जो कि शायद म्यूजिक से रिलेटेड करेक्टर लग रहे हैं। बाकी गेम निंटेंडो स्विच पे भी आ रहा है by the end of this year and PS5 और एक्सबॉक्स पे भी आ जाएगा 2024 में। बाकी उन्होंने ये भी बताया कि गेम के 30 मिलियन रजिस्टर्ड यूजर्स हो गए हैं in the world and next year से ही हर महीने एक नया हीरो आया करेगा। देन एक नया एंटी चीट सिस्टम भी आया है जो उनके अकॉर्डिंग काफी बेटर है एंड वो ऑटोमेटिक बैन्स भी देता है और साथ ही प्लेयर्स रिपोर्ट के अकॉर्डिंग भी काम करता है। फिर एक्टिविजन ने अपने COD Modern Warfare 3 का गेम प्ले दिखाया है। मॉडर्न वॉरफेयर 3 का नया वीडियो दिखाता है पहला लेवल, जिसे ऑपरेशन 627 कहते हैं। एक्शन कैस्टोवियन सी में शुरू होता है, जहां अल्फा टीम रात में एक दुश्मन कंपाउंड पर हमला करती है। हाँ, हम वापस जा रहे हैं वेर्डेंस में, ओरिजिनल वॉरजोन की setting. Player night vision goggles का इस्तेमाल करके गहरे से कंपाउंड में स्नीक करते हैं, फिर एक बड़ा एक्सप्लोजन होता है जिसके बाद कॉम्बैट शुरू हो जाता है। टनल से अल्फा टीम ज़ोरडाया प्रिजन कॉम्प्लेक्स के अंदर जाती है, लेकिन इस ऑपरेशन का टारगेट कौन है वो अभी भी मिस्ट्री है, जो ऑब्वियसली गेम में ही पता लगेगी। एक्टिविजन ने पहले कंफर्म किया था कि मॉडर्न वॉरफेयर 3 में स्लाइड कैंसिलिंग और क्लासिक मिनी मैप वापस आएगा। अब चलते हैं फाइव इन वन न्यूज की तरफ। तो साल का सबसे बड़ा game award show the game awards की डेट अनाउंस कर दी गई है। वो दिसंबर सेवन को होगा, जिसमें गेम ऑफ द ईयर का भी पता लगेगा एंड बहुत से नए गेम्स भी अनाउंस हो सकते हैं। फिर टेकन एट की रिलीज डेट भी अनाउंस करी गई है एंड वो पीसी, PS5 और एक्सबॉक्स सीरीज एक्सएस के लिए जनवरी 26 2024 को आएगा। फिर कमांड एंड कॉन्कर सीरीज का एक नया गेम आ रहा है फॉर मोबाइल, जिसका नाम है कमांड एंड कॉन्कर लीजन्स। इसे पब्लिश करेगा लेवल इन्फिनाइट एंड इसका क्लोज बीटा टेस्ट जल्दी होगा। देन अनडॉन का first update desert fury release हो चुका है, जिसमें new location, story arc, characters, events, vehicles and बहुत कुछ ऐड हुआ है। बाकी स्टारफील्ड के लिए सभी लोग बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं एंड ऐसे में एक बंदे ने उसका 45 मिनट्स का गेम प्ले लीक कर दिया एंड इवन इसकी कॉपीज चुरा के ऑनलाइन सेल भी करने लग गया। बट ये उसकी हाई से ज्यादा लंबे समय तक चली नहीं बिकॉज अब वो अरेस्ट कर लिया गया है एंड उसके अगेंस्ट केसेस चल रहे हैं। बाकी आप बताओ स्टारफील्ड में इंटरेस्टेड हो या फिर नहीं। तो यार बस यही था आज के gaming news के एपिसोड में। अगर आपको 10 बेस्ट इंडियन गेम्स के बारे में जाना जो कि 2023 में काफी चर्चा में है, तो उसके लिए लेफ्ट वीडियो देखो। एंड अगर आपको जानना कि हमारे फेवरेट चाइल्डहुड गेम्स का भी करंटली क्या हाल है, उसके लिए राइट वीडियो देखो। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो ऐसे ही गेमिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। एंड मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।